हाई दोस्तो मैं हूनिधी और वेल्कम बैक चानल एंजी एंजल्स तो दोस्तो जैसा कि मैंने आपको बोला था कि मैं बहुत जल्ब एक बहुत एक ब्यूटिफुल और अफॉर्डिबल लहके कर रिव्यू लेके आऊंगी जो कि मैंने पर्चेस करा है तो दोस्तो जाज मुझेस का पार्से रिसीव हो गया है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस ब्यूडिफुल स हमिखे कर रिवीव तो दोस्तो मुझे यह यह फि gradual के पार्केजिव हुआ था तो दोस्तों चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि मुझे लहंगा इस टाइब का रिसीव हुआ है यह देखिए हमें कुछ इस टाइब का लहंगा रिसीव होगा दोस्तों यह जो लहंगा है यह सेम स्टिच कंडिशन्स में रिसीव होगा हमको यह देखिए इसकी आप एक बार embroidery देखिए बहुत ही सुन्दर embroidery करी गई है यह देखिए इसका जो material है material हमको velvet receive हो micro velvet receive होगा दोस्तों और जो embroidery करी गई है वो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए कि इतनी beautiful embroidery करी गई है इसमें golden and baby pink color की embroidery हो रखी पुरे लहंगे पर यह देखिए कैसे जाल बग बना हुआ है पुरे लहंगे पर यह देखिए बहुत जादा सुन्दर लग रहा है मैं आपको बता दू कि यह जो embroidery करी गई है यह पूरे जरी के धागों से करी गई है दोस्तों यह देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ बहुत ही finishing के साथ embroidery करी गई है यह पूरे लहंगे पर यह देखिए मैं आपको पूरा लहंगा एक बार दुबारा दिखा देती हूँ मतलब मैं क्या बोलू उस लहंगे के बारे में आपको स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कितना हैवी embroidery हो रही हो रही है पूरे लहंगे पर और इतनी finishing के साथ हो रही है दोस्तों कि मतलब कहीं से भी कोई भी thread नह निकला हुआ है पूरे लहंगे में कहीं से भी ऐसा नहीं है कि embroidery कहीं से बिल्कुल अच्छी से finishing के साथ नहीं की गई है यह देखिए और इसके अंदर की बात करते हैं तो दोस्तों इसमें हमको inner provide नहीं करी गई है आपको inner लगानी पड़ेगी यह जैसा कि आप देख सकते है तो यह जाए नहीं के कलीदार लहंगा है और करे इसकी लेंथ की बात तो यह इसकी जो लेंथ है वो 42 है और अराउंड दो मीटर का हमको इस पूरे लहंगे में घेरा दे रखा है और जो इसकी वेस्ट है यह देखिए वेस्ट आपको इतनी है तो ज्यादा से ज्यादा यह 40-42 बेस साइस के लोगों को यह लहंगा अराम से आजाएगा दोस्तों और 5.5 अगर आपकी हाइथ है तो उससे उपर भी आपकी हाइथ है तो भी यह 5.5 से उपर भी लड़कियों को भी अराम साइज है क्योंकि 42 इंच इसकी पूरी लेंथ दे रखी है यह देखिए गाइस इस दे लहंगा इस वेरी ब्यूडिफुल यह देखिए है और लोगर लहंगी की बात करो तो मुझे लहंगा पसंद आया है वेलवेट टच में लहंगा है वेलवेटी क्वालिटी अच्छी दे रखी है बस यह है कि इनों ने अंदर इनर प्रोवाइड नही करा है जब भी आप इसको सिल्वाएंगे तो आपको इसमें इनर अपना खुछ सिल्वाने से पहले लगवाना पड़ेगा तो चलिए दोस्तों आप मैं आपको दिखाते हूं कि मुझे इसका ब्लाउस कैसा रिसीव हुआ है यह देखिए यह है इसका ब्लाउस ब्लाउस भी बहुत जादा ब्लाउस में भी हमको वेलवेट कपड़ा दे रखा है और इस पर चोटे-चोटे पूरे जरी में ऐसे चोटी-चोटी बूटिय टाइप में बनी बोले टाइप में पूरे इस पर और यह हमको स्लीव के कपड़ा दे रखा है दोनों साइट से यह देखिए स्लीव से आप इ यह आप फ्रंट में आएगा यह पोर्शन आपका फ्रंट में आएगा और बैक साइड के लिए हमको प्लेन कपड़ा दे रखाया है इतना यह देखिए ब्लाउस बिसका काफे सुन्दर है एंब्रोइडरी बहुत साधा प्यूटिफूल है जैसा कि लहंगी पर इंब्रोइडरी करी गई इस जरीकी उसी टाइप में ब्लाउस भी एंब्रोइडरी करी गई है अब मैं आपको इसको दिखाती हूँ एक दुपट्टा नेट का और यह पीस पर जो बॉर्डर दे रखा हूँ वेल्वेट है वेल्वेट के उपर पूरा जरी का काम कर रखा है फोर साइड आपको ऐसी बॉर्डर रिसीव होगी दोस्तों यह देखिए हैं बॉर्डर का वर्ग भी काफी सुन्दर है बस थोड़ा सा डिसपोइंटिं मुझ को दिख रहा होगा तो बस मुझे यही लगा कि थोड़ा सा कलर जो दुपट्टे का इनोंने दिया है वो थोड़ा सा अलग जा रहा है बागी ऑलोवर दुपट्टे की क्वालिटी बहुत अच्छी है बहुत ही जबदा सॉफ्ट नेट आपको प्रोवाइड कर गया इसमें इसमें नहीं पूरी जरी बौड़ा दे रही है और दो मीटर का इसमें दुपट्टा रिसीव हो रहा है तो दोस्तों आप पार्क करते हैं इस लहंगे में एक सरप्राइस पैकेज की मुझे इसमें एक पूरा वैलवेड का स्टोल इसको आप बोल सकते हैं दुपट्टा भी बहुत ब्यूटिफुल स्टोल है दोस्तों यह देखिए इसकी वेलवेट की क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी दे रखी है और इसमें पूरा लेस लगा रखा है यह देखिए पूरी जरी के चारो साइट साइट सापको पतली सी बॉर्डर मल जाएगी और गाइस बहुत इसके आप वेलवेट की क्वालिटी आप स्क्रीन पे खुद देख सकते हैं कि इतनी प्यारी क्वालिटी आपको रसीव हुई है इसमें यह लहंगे पे पुरा चार चांड लगा रहा है यह बहुत दो मीटर का आपको पूरा वेलवेट का दुपट्टा रस तो यह कहीं से भी ऐसा नहीं है किसमें स्टिचिंग प्रॉबलम है यह कहीं से भी कुछ भी निकल सकता है यह बहुत फिनिशिं के साथ दे रखा है मुझे बेस्ट पार्ट जो लगा इस लहंगे का वो यह स्टोल है दोस्तों अब खुद देख सकते हैं इसकी प्वालिटी क कितनी प्यारी है इतना सुंदर लग रहा है यह स्टोल पूरत दो मीटर का स्टोल आपको इस लहंगे के साथ प्रॉइड करा गया है तो अलोवर अगर मैं दोस्तों लहंगी की बात करूं तो मुझे यह लहंगा बहुत अच्छा लगा है और जिस्त रेंज में मैंने यह प् जी दोस्तों और मुझे इतना प्यारा लहंगा रिसीव हो गया है तो दोस्तों अगर आपको इस लहंगा अच्छा लगा होगा तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप महां से चेक आउट कर सकते कि कि क्या प्राइस चल रहे हैं और अग प्रिपल लहंगे और पुर्ती और टॉपकर रिव्यूज चाहते हैं देखना तो मेरे चान को कीजिए कर सब्स्क्राइब उसके पास में एक बेल आइकन उसे दबाना मत भूलेगा ताकि फुचर में में जो भी वीडियो अपलोड करो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे मिल जाए थाइम्स पूर वॉचिंग मैं वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई झाल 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